साधु सुन्दर सिंग की कहानी में आप सबको स्वागत सुन्दर सिंग जो आमतोर पर साधु सुन्दर सिंग के रूप में जाना जाता है जिनका जन्म 3 सितंबर 1809 सीग में पंजाब के रामपूर में हुआ था उसके माता पिता सिख दर्मावलं भी थे सुन्दर की मा बहुत ही धार्मिक एवं प्रभू बक्त थी वह इस बात पर ध्यान देती थी कि जैसे ही सुन्दर सुबा उठे थो उसे सबसे पहले आत्मिक भोजन और आशिशें प्राप्त करने के लिए प्रभू से प्रार्तना में समय लगाना चाहिए थबी अपना नाश्ता करना चाहिए वह उसे बहुत प्यार करती थी और चाहती थी कि वह अपने धर्म से प्रेम करें तता एक पवित्र साधू बने चोटी सी उमर में ही सुन्दर ने हिंदु धर्म गरंत भागवत गीता को भढ़ना शुरू कर दिया था उसके एक परम मित्र की मृत्यू ने उसे विभिन पवित्र शास्त्रों को पढ़ने है तू प्रेरित किया और रात्री के समय जब सब सो जाते थे तो यह सिकों की गरंत साहिप, हिंदूओं के वेद शास्त्र अतवा मुसलीमों की कुरान शरीफ को पढ़ता था हमारे देश के असंग के लोगों के अध्यात्मिक संतुष्टी है तू खोज ने सुन्दर को अपने गिरफ्त में ले लिया सुन्दर की मसीहत से प्रतम मुलाकत उसके गाउं के ही मिशन स्कूल में हुई जहां वा पढ़ने को जाता था स्कूल में जब उसे बाइबल पढ़ने को कहा जाता था तो उसके हृदय में विद्रोह भढ़क जाता था उसने सब के सामने नया नियम की पन्नों को फाड डाला और मसीहत विरोधियों का नेता बन गया उसने मिशन स्कूल छोड़ दिया और सरकारी स्कूल में पढ़ने लगा और मसीह विश्वास को ठटो में उड़ाया करता था भढ़ा वो सारवजनिक स्तानूं पर प्रचार करने वाले मिशनलियों पर अपने भदमाश सातियों के साथ पत्तर और खीचर फेकता था यहां तक कि उसने सबके सामने नया नियम की एक परतिक होवी जला दिया था परन्तु जितनी उगरता से वो येश्व मसीह का विरोध करता था उतना ही अधिक बैचेन और व्याकुल वो अपने दिल में होने लगा और अंध उसने बाइबल परना आरंब कर दी एक दिन बड़ी भोर को तीन बजे इस निचे के साथ उट गया की या तो उसे शांती मिल जाए अथवा वह अपना जीवन अपने घर के बास से गुजरने वाली रेल गाड़ी के नीचे समाप्त कर देगा सनान करने के बाद उसने प्रातना करना शुरू की है प्रमेशुर यदि कोई प्रमेशुर है तो अपने आपको मुझे पर प्रकट कर दो मुझे उद्धार का मार्ग दिखा और शांती दे अनायास ही उसके कमरे में उसे बड़ी जोती दिखाई दी जिसमें उसने उस जीवित येशु मसीह को देखा जिससे वह घणा करता था येशु ने उसे छिदे हातों को दिखाया और कहा तुम मुझे क्यों सताता है मैं तेरा उद्धार करता हूँ तुरंद ही सुन्दर का हरदय आनंध विभोर हो ठा और उसने जान लिया कि उसकी आध्यात्मिक भूख संत्रिप्त हो गई है उसका संपूर्ण जीवन बदल गया और कोई भी उसकी इस महिमामय अनुभव के प्रति उसमें शक उत्पन नहीं कर पाया सता ये जाने के लिए बुलाहट इस अनुभव के तुरंद बाल सुन्दर अपने पिता के पास गया और उसने कहा कि वह अब मसी है सुनकर उसके पिता को विश्वास नहीं हुआ परन्तों बाद में संपूर्ण परिवार सुन्दर के मसी बन जाने के निलनाई से भैबीत हो आदी दिखा कर कहा कि ये सब उसके होंगे यदि वह मसी विश्वास को त्याग दे परन्तों उसके हुरदय में ये शुमसी के प्रेम उसका इनकार करने से अधिक बलवान था उसे घर से निकाल दिया गया बीना बोजन और छत के सर्द रातरी एक बेढ के नीचे उसने गु तो उसके लिए क्रूस उठाने की शुरुवात थी जिसे उसको ये शुमसी के पीछे चलने हेतु निरंतर उठाना था अंत में उसे जहर देकर घर से निकाल दिया गया वह गंबीर रूप से बिमार हो गया और मर नहीं पर था परन्तु परमेश्व ने उसे अपने महान दिन पर उसको भवतिस्म दिया गया बहुत सोच विचार एवं प्रार्तना के बाद उसने अपने आपको येशु मसीह को समर्पित किया और एक मसी सादू बन गया उसके किताबें तता जो कुछ उसका था उसने सब छोड़ दिया और गिरुआ वस्त्रधारन कर लिया नंग एसा ना हो कि मैं और किसी बात का घमंड करो केवल हमारी प्रवु येशु मसीह के क्रोस का जिसका द्वारा संसार मेरी द्रिष्टी में और मैं संसार की द्रिष्टी में क्रोस पर छड़ाया गया हूँ वह कहता था कि जैसे मसी ने मुझे प्यार करने के लिए अपना बलिदान दिया है वैसे ही मसी को प्यार करने के लिए मुझे अपना बलिदान देना होगा एक साधू के रूप में यद्यपी की अभी वो लड़का ही था सुन्दर ने अपनी स्वामी के लिए भूका रहना ठंड भीमारी और बंदी ग्रहों की यातनाओं को सहा बरस पर बरस बित्ते गए और वाखेला ही पंजाब कश्मीर अफगानिस्तान नेपाल और तिपत की पहाडियों तता पहाडू पर यात्रा करते हुए अपनी स्वामी के सुसमचार को उन लोगों को सुनाते गया जिनोंने इसे नहीं सुनाता बहुत बार उसे गृणा और विरोधों को सामना करना पड़ा बहुदा उसे भोके ही जंगल में रात गुजारने के लिए निकाल दिया जाता था वो ठंड गुफाओं तता बारिष से बचने के लिए गुफाओं में शरन लेता था कभी कभी तो उसे गुफा में जंगली जनवरों के साथ रहना पड़ता था एक दिन सुबा उसने देखा कि एक तेंद्वा कुछ धूरी पर सो रहा था एक दिन उसने पाया कि वह एक चीते के साथ था एक बार भोर के समय उसने अपने कंपल में कुछ देखा वह एक बड़ा कोबरा साप था जो सादू के साथ गर्मी में आश्रय लिये थे वो हमेशा ही नंगे पैरों के चला करता था यहां तक कि हिमालाई की वादियों में भी इस कारण उसके पैरों से खोन बहता था और पत्रों से एवं भरफ से पाव कट जाते थे इसलिए उसे लहुलुगान पैरों वाले प्रेरित कहा जाने लगा कई बार सताओं के मध्य उसके धिरज एवं आनद से प्रभावित होकर लोग उसके संदेश को ग्रहन करते थे एक बार एक गाव में लकडी पर बैट कर वो गाने लगा शीक रही भेड जमा हो गई परन्तु जब येशु मसीह के विशे में बताया थो उसमें से कहीं उससे अचानक से कृपाराम नाम की विक्ती ने उसको कस कर मुक्का मारा और सुन्दर जमीन पर गिर पड़ा उसके गाल तता हाथ चटान उसे कट गए वो शांती से उठा और चेहरे से खोन बहने पर भी उसने अपनी शत्रों के लिए प्रार्तना की और उन्हें येशु मसीह के प्रेम की विशय बताना शुरू किया कृपाराम पर इसका बड़ा असर हुआ और बाद में वह एक विश्वासी हो गया एक बार सुन्दर सिंग एक जंगल में से होकर जा रहे थे जो डाकुओं का प्रियनी वास्तान था चार आदमी अचानक उस पर जपट पड़े और एक उनकी तरफ चा को निकाल कर उनकी और बड़ा सुन्दर ने सोचा कि अब मेरा अंत आ गया अतहा वह प्रार्थना करने लगा इससे इस विक्ति को आजचरी हुआ और उससे पूछा कि वह कौन है सुन्दर ने बताया कि यह एक मसी सादू है तता वह नयानियम खोल कर धनवा विक्ति और लाजर का बयान पढ़ने लगा वह विक्ति अपने पापों के प्रति चिंतित हो गया वह सुन्दर को एक गुफा में ले गए और बहुत से मानों कंकालों के धेर को बताते हुए कहा कि मैं इन सबकी हत्याओं का दोशी हूं सुन्दर ने इस विक्ति की अगवा विशेश कर तिबत जाने के लिए उसके दिल में तीवर अविलाशाती तिबत अंदविश्वासियों जाद उठोना तता दोश्टात्माओं के भाय में डुबा हुआ था गरीब लोगों को यहां के धार्मिक नेताओं के द्वारा शोशन किया जाता था लोग यहां पर बा सुन्दर कई बार तिबत की यात्रा पर गए एक बार सोला हजार फीट की उंचाई पर भीषन टंड में वह खुले मैदान में सोया एक बार एक नगर में वह प्रचार कर रहा था तो उसे गिरफतार कर लिया गया और विदेशी धर्म के प्रचार का दोश उस पर लगाए ग जाल कर उस पर ढकन लगा कर ताला लगा दिया उससे पहले भी बहुत से उस कुए में डाले गए थे अथा सुन्दर हड्डियों का धेर और सड़े मासों पर जाकर गिरा धुर्गंद भाती तता किरते समय उसके हाथ में लगी छोट से काफी दर्द हो रहा था लगबक तीन दिनों तक वह इस अंधेरे कुए में भूका प्यासा और बिना नींद का रहा तीसरी रात्री जब वह परमेश्यों से प्रार्तना कर रहा था तो उसे अपने सिर पर कोई आवाज सुनाई उपर दर्वाजा खुला और आवाज आई कि इस रस्ती को पकड़ लो उसने वैसे रही किया और वह कोई का धक्कन लगाया और रात के अंधेरे में अंतर ध्यान हो गया सुन्दर जान था कि उसे परमेश्यों ने चोड़ाया है जैसे हिए उसे पर्याप्त शक्ती मिली वह फिर से प्रचार करने लगा और बहुत से भूके दिलों से उध्धार प्राप्त कि सुन्दर सिंग नेपाल में जहां दुर्गंद भी होती थी अकेले उसके कपड़े उतार कर एक खंबे से उसके हाथ पाउ को बांध दी किसी ने धेर सी जोंक इकटा कर उसके शरीर पर फेक दी थी परतु इस तकलीफ के मध्य में भी सुन्दर परमेश्व से प्रार्त न करता और स्तुति के गीतों को गा अपने सारे दुख तकलीफ में सुन्दर ने कहा मेला उधार करता के लिए दुख उठाना आनद की बात है इस आनद का रहस्य क्या था? उस ने कहा मेरी सारी परिक्षाओं तता आत्माओं को बचाने का परिश्रम मेरी सांत्वना, मेरी आशा, मेरी प्रेरना सभी कुछ के पीछे येशु मसीह का क्रूस था क्योंकि मेरे लिए मेरा येशु मसीह ने स्वर्ग छोड़ दिया तता अपने उपर क्रोस का बड़ा बोज ले लिया अधा उस प्रभुक के लिए आत्माओं को जीतने में मैंने अपना क्रोस उठा कर कोई काम बड़ा काम नहीं किया है नेपाल की जेलों में अपने अनुभवों को बताते हुए सुन्दर ने कहा येश्व मसीह के धन्य पस्तिती ने जेल खाने में मेरे लिए सुकताई जन्नत बना दी सुन्दर के दुखों तता उसके अनुखे अनुभवों के घ्याती चारों और फैल गई तता विश्व के सभी मसीह लोगों को ध्यान बारत के इस प्रेरित की और आकरशित हो गया चुनोती रखता रहा कि अपने स्वयम का इंकार करते हुए अपना क्रूस टाकर अपने स्वामी के पीछे चले उसकी इन मिश्णरी चुनोतियों ने बहुत से लोगों में प्रातना तता क्रिया शील बनने हेतु हल्चल पैदा कर दी वह श्रीलंगा, बर्मा, मलाया, चीन तता जपान भी गया उसने पस चात्य देश, इंग्लेंड, अमेरिका, आस्ट्रेलिया तता यूरोब के कई देशों का भी दोरा किया वह जहां जहां भी गये लोगों ने ये शुमसी की समानता को उसमें देखी एक पार उनकी सभाव में बैटी एक छोटी लड़की ने पूचा, क्या ये ही ये शुमसी है? आत्माओं के प्रती, प्रेम तता जीवन की पवित्रता के विशय, वह सच्मुच अपने स्वामी जैसा ही था सुन्दर के अंतिम शब्द 18 अप्रेल 1939 को अपने मित्रों में से एक उसने पत्र लिखा, मैं आज तिपत्स जा रहा हूँ, यात्रा के जोकिमों और खत्रों को भली बाती जानते हुए भी, क्योंकि मुझे अपना कर्तव्य पूरा करने के लिए अपना सर्वत्तम करना है दिन बीते गया और उसके लौटने का समय हो गया, परन्तु वह कभी लौटकर नहीं आया और ना ही उससे अथवा उसके विशे में कोई समचार प्राप्त हुआ संबव है कि वह पहाडों से गिरकर समाप्त हो गया हो, अथवा तिबत में कोई में डाल दे जाने से या याक जानवर की खाल के अंदर बंद कर कड़कते सूर की दूप में तब तक सुकने देने से जब तक कि उसकी हड़िया छोर ना हो जाए, प्रभू के लिए वह शहित हो गया हो उसका अंत चाहे जैसे भी हुआ हो, परंतो हम एक बात के प्रति पूरी तरह आश्वस्त है कि बाहरत के इस प्रेरित के लिए प्रभू के पास एक शाश्वत मुकुठ सुरक्चित है